प्रिधान मंत्री नरेंद्र मोधी के नेतरत वाली इंडिये सिरकार ने अपना पहला बजट पेश कर दिया है और इसमें सोना चांदी को लेकर एक बड़ा एलान के आगया है इसके बाद सोने की कीमतों में अचानक बड़ी गिरावट देखने को मिली है कल वित्त मंत्री निर 1000 रुपए और चांदी 3600 रुपए सस्ती हो चुकी है सरकार ने बजट में सोना चांदी पर कस्टम ड्यूटी को 15 प्रतिशत से घटा कर 6 प्रतिशत कर दिया है इससे भाग में ये गिरावट आई है वही बजट के अगले दिन यानी आज 24 जुलाई को सोना 408 रुपए से ग गया है कल इसमें 3600 रुपए की गिरावट आई थी वही चांदी आज 22 रुपए गिरकर 84,889 रुपए प्रतिकिलो पर आ गई है वही कल चांदी में 3600 रुपए की गिरावट थी बात करें MP की राजधानी भुपाल की तो यहां 10 ग्राम 22 कैरेट सोना की कीमत 65,000 रुपए औ 110 ग्राम 24 कैरेट सोने की कीमत 70,910 रुपए की है एक और जहां वित्मंत्री के एलान के बाद सोने के भाव में कमी आई तो दूसरी ओर चांदी भी देखते ही धराम हो गई मल्टी कॉमोडिटी एक्सचेंज यानी MCX पर चांदी की कीमत 89,015 रुपए पर पहुच गई थी और अचानक इसमें भी तेज गिरावट आने लगी और सोने की तरह ही ये कीमती धातू भी 4,740 रुपए सस्ती होकर 84,275 रुपए प्रती किलोग्राम के स्तर पर पहुच ग फीसिदी कर दिया है इसमें बेसिक कस्टम ट्यूटी पांच फीसिदी एग्री इंफ्रा एंड डेवलप्मेंट से एक फीसिदी है इसके अलावा प्लैटिनम पर लगने वाला शुलक कम होकर अब 6.4 फीसिदी हो गया है इसके अलावा विक्तम वंतरी के बजट के ऐलान के म उताबिक इंपोर्टेट जुएलेरी पर भी कस्टम यूटी में कटाउती की गई है दरसल सोने और चांदी पर सीमा शुलक घटक छे प्रतिशत कम कर दिया गया है इससे घरेलू कीमतों में भी गरावत देखने को मिल सकती है और गोल्ड डिमांड में बढ़हौतरी हो सकती है सोने और चांदी पर मौझूदा शुलक 15 प्रतिशत है जिसमें 10 प्रतिशत बेसिक कस्टम ड्यूटी और 5 प्रतिशत अग्रिकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप्मेंट से सामिल था वितमंत्री के एहलान के बाद अब 5 फीसिदी बेसिक कस्टम ड्यूटी लगेगी जबकी से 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 एक फीसदी होगा Precious Metals Precious Metals To enhance domestic value addition in gold and precious metal jewelry In the country, I propose to reduce customs duties on gold and silver to 6% and that of platinum to 6.4%. अबस्त सब्सक्राइब और चेता हीर थे सब्सक्राइब एंप रग्षित